ये दूध कच्चा है। जब भी कोई चीज़ कच्ची होती है, जैसे कच्चा दूध है यानी गर्म नहीं किया हुआ, बॉयल नहीं किया हुआ, तो हम क्या यूज़ करेंगे? Unripe. तो हम क्या कहेंगे? ये दूध कच्चा है, तो हम कहेंगे there is unripe milk, there is unripe milk, यानी कच्चा। जब भी कोई कच्ची चीज़ होती है तो उसके लिए हम Unripe वर्ड का यूज़ करते हैं। अब जब कोई चीज़ पक जाती है, जैसे कि ये दूध बॉयल किया हुआ है, यानी बॉयल हो रहा है, चूल्हे पर बॉयल किया हुआ है, तो इसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? राइप का। यानी ये दूध बॉयल किया हुआ है, यानी ये दूध पका हुआ है, तो इसको हम क्या कहेंगे? There is ripe milk, there is ripe milk, यानी ये बॉयल किया हुआ दूध है, पका हुआ दूध है। ये चावल कच्चे हैं, इसको हम इंग्लिश में किस तरह से कहेंगे? हम ऐसे बोलेंगे ना कि there is unripe rice, there is unripe rice. For example हम कहेंगे कच्चे चावल हैं, क्या कच्चे चावल हैं घर में? फॉर एग्जांपल ख़त्म तो नहीं हो गए, क्या कच्चे चावल हैं घर में? तो हम ऐसे कह सकते हैं there is unripe rice in the jar, यानी कच्चे चावल हैं जार में। अब जैसे मैंने ये पुलाव बनाया है तो ये चावल पके हुए हैं, तो इसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? There is ripe rice in the plate, यानी ये चावल पके हुए हैं जो प्लेट में पड़े हैं, तो इसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? राइप का। तो जब कोई चीज़ पकी हुई होती है तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं? राइप वर्ड का।